हेलो दोस्तों, KK HindiGyan यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि फेसबुक में हम Email एड्रेस को कैसे अपडेट कर सकते हैं। हाँ दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, फेसबुक में लॉगिन करने के लिए आप या तो Email एड्रेस का यूज कर सकते हैं, नहीं तो फ़ोन नंबर का। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि यदि आप Email एड्रेस को अपडेट करना चाहते हैं चाहते हैं और अपडेट करने के बाद पुराने Email एड्रेस को डिलीट करके नए Email एड्रेस को प्राइमरी Email एड्रेस बना के कैसे हम उससे लॉगिन कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, फेसबुक ऐप को अपने मोबाइल पे ओपन करना होगा। ये सारी चीज़ें हम मोबाइल से देखेंगे। उसके बाद ऐप में देखते हो टॉप राइट कॉर्नर में ट्रिपल लाइन्स है, वहाँ आपको क्लिक करना है। तो यहाँ मैं क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद बॉटम में सेकंड लास्ट ऑप्शन आपको मिलेगा सेटिंग्स एंड प्राइवेसी का। ये जो सेटिंग्स एंड प्राइवेसी का है, यहाँ पे हमें क्लिक करना होता है। सेटिंग्स एंड प्राइवेसी पे क्लिक किया। उसके बाद सेटिंग्स एंड प्राइवेसी के अंदर जो पहला ऑप्शन होता है वो होता है सेटिंग्स का, तो यहाँ क्लिक करना है। सेटिंग्स में क्लिक करने के बाद इसमें एक सेक्शन होता है, एक सेक्शन है अकाउंट सेटिंग्स का। अकाउंट सेटिंग्स के अंदर आपको पर्सनल इंफॉर्मेशन का ये मिलेगा। यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा, फील्ड मिलेगा। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपका नाम क्या है, Email एड्रेस क्या है, जो प्राइमरी Email एड्रेस है वो दिखेगा। यहाँ फ़ोन नंबर आपने अपडेट कर रखा है फेसबुक में तो वो दिखेगा। ये सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ देखने को मिलेगा। हमें चूंकि phone basically sorry email address add करना है, अपडेट करना है, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है Email एड्रेस पे। क्लिक करने के बाद ऐसा कुछ यूजर इंटरफेस आएगा। तो यहाँ आपको दो ऑप्शन है। पहला क्या है कि एक लिंक है जहाँ पर क्लिक करके आप ऐड Email एड्रेस कर सकते हैं। उसके जस्ट नीचे एक है ऐड फ़ोन नंबर। तो जैसे हम Email एड्रेस ऐड करेंगे उसी तरह से हम फ़ोन नंबर भी ऐड कर सकते हैं। तो मैं ऐड Email एड्रेस पे क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद वो मुझे बोल रहा है add an additional email address. तो यहाँ मुझे Email एड्रेस डालना होगा। तो मैंने ये Email एड्रेस डाल दिया नया वाला। नई वाली Email एड्रेस डालने के बाद आपको ऐड Email एड्रेस पे क्लिक करना है, ठीक है। ऐड Email एड्रेस पे मैं क्लिक कर दिया। तो ऊपर टॉप में देख सकते हो ग्रे में एक मैसेज आ रहा है, confirmation email has been sent to your new contact email address. तो हमें जाना है अपने Email एड्रेस पे, जो नया Email एड्रेस है उस पर उस पर कन्फर्मेशन Email आया है। तो यहाँ आप देख सकते हो कि यहाँ दो तरह से हम इसे वैलिडेट कर सकते हैं, कंफर्म कर सकते हैं। कंफर्म बटन पे क्लिक करके, नहीं तो फेसबुक ने एक कंफर्मेशन कोड सेंड किया है हमें। ये कंफर्मेशन कोड मुझे एंटर करना होगा अपने एंड्रॉयड फ़ोन से, ठीक है ना। तो ये मैं नोट डाउन करता हूँ और मैं जाता हूँ अपने एंड्रॉयड फ़ोन पे, वहाँ मुझे एक कंफर्मेशन कोड एंटर करने होंगे, ठीक है। तो यहाँ आप देख सकते हो कि ये जो Email एड्रेस नया वाला ऐड किया उसके जस्ट नीचे एक कंफर्म Email एड्रेस है, तो उस पर हमें क्लिक करना है। आप चाहे इसे रिमूव करना तो रिमूव पे भी क्लिक कर सकते हैं, लेकिन मैं कंफर्म करना चाहता हूँ इसी में। तो यहाँ एंटर कंफर्मेशन कोड बोल रहा है, तो मैं यहाँ नया कंफर्मेशन कोड जो आया है Email एड्रेस पर वो एंटर कर देता हूँ।
एंटर करने के बाद हमें क्लिक करना होता है कंफर्म पे, ठीक है ना। आपको सपोज ये कंफर्मेशन कोड नहीं मिला तो आप यहाँ भी क्लिक कर सकते हैं रीसेंड कंफर्मेशन ईमेल, ठीक है ना। और इसे फिर से ईमेल एड्रेस आपने गलत डाल दिया, फिर से चेंज करना है तो यहाँ भी आप क्लिक कर सकते हो, ठीक है। तो मैं कंफर्म पे क्लिक करता हूँ, तो कंफर्मेशन कोड इनवैलिड बोल रहा है, I don't know why. फिर से मैं एंटर करता हूँ, nine eight two zero five ही था, right, nine eight two zero, sorry nine zero two zero nine था, sorry nine eight two zero nine, sorry मैंने गलत डाल दिया था, तो सही डाल के फिर से इसको वैलिडेट कंफर्म करता हूँ। तो आप देख सकते हो कि लोड हो रहा है, अभी ये चेक कर रहा है कि ईमेल एड्रेस सही है कि नहीं। तो इस तरह से देख सकते हो कि आपको कोई एरर मैसेज नहीं आया, दैट मीन्स वो ईमेल एड्रेस चेंज हो चुका है, ठीक है। तो इस ऐप को मैं क्लोज करके फिर से ओपन करता हूँ और देखता हूँ वो ईमेल एड्रेस ऐड हुआ है या नहीं। तो फिर से मैं ट्रिपल लाइन्स पे कॉल किया, क्लिक किया, settings and privacy, then settings, setting के सेटिंग्स के अंदर अकाउंट सेटिंग्स के अंदर पर्सनल इंफॉर्मेशन, पर्सनल इंफॉर्मेशन के अंदर ईमेल एड्रेस, यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो कि एक नया नई वाली ईमेल एड्रेस जो मैंने ऐड किया है वो यहाँ दिख रहा है ऊपर टॉप में, ठीक है ना। और प्राइमरी ईमेल दिखा रहा है मुझे, मेरा पुराना जो ईमेल एड्रेस है वो दिखा रहा है। तो प्राइमरी ईमेल पर हम क्लिक करते हैं। यहाँ क्लिक करने के बाद अभी हमारा जो प्राइमरी ईमेल एड्रेस है वो प्राइमरी ईमेल एड्रेस मेरा ये नीचे वाली है, राइट। आप चाहते हैं कि जो नया ईमेल एड्रेस हमने अभी अभी ऐड किया वो प्राइमरी हो जाए, तो क्या करना है, आ, उस पर क्लिक करना है नए ईमेल एड्रेस पे। तो इस तरह से आपको आ, इस तरह से आपको क्या हो जाएगा, टिक मार्क यहाँ हो जाएगा। उसके बाद हमें सेव पे क्लिक करना होता है, ठीक है ना। सेव पे क्लिक करने के बाद ये प्राइमरी ईमेल एड्रेस हो जाएगा जो नए वाला ईमेल। तो यदि आप चाहते हैं कि जो नया ईमेल एड्रेस है वो प्राइमरी ईमेल एड्रेस हो जाए तो यहाँ क्लिक करने के बाद हमें सेव पे क्लिक कर देना होगा, ठीक है ना। उसके बाद सेफली जो ईमेल एड्रेस, जो पुराना वाला ईमेल एड्रेस है उसे हम डिलीट कर सकते हैं, लेकिन मैं अपना प्राइमरी ईमेल एड्रेस पुराना ईमेल एड्रेस ही रखना चाहता हूँ, इसलिए मैं इसे सेव पे क्लिक नहीं कर रहा हूँ। आपको सिंपली सेव पे क्लिक करना है। उसके बाद पुराना ईमेल एड्रेस को आप इजीली रिमूव कर सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों आशा है छोटी सी जानकारी थी, आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया वीडियो के नीचे जो लाइक बटन से जरूर क्लिक करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और thank you so much for watching this video.